आज के हमारी लड़ाई, जी हाँ हमारी लड़ाई, मेरी बेहनों, मेरी सक्खियां और हम सब की माएं, हमें अपनी लड़ाई खुद लड़नी होगी, क्योंकि सब कहते हैं, अपना भारत बहुत आगे बढ़ गया है, बहुत तरक्की कर ली है, लेकिन क्या लोगों की सोचने तरक्य की जी नहीं क्योंकि आज भी इतने लोग है जो अपनी बेटियों के पढ़ाई के खिलाफ है तो मुझे उन सब लोगों से एक सवाल है कि फिर वो अपनी बीवी के लिए लेडी डॉक्टर क्यों ढूंते हैं है कोई जवाब औरत की लंबी जुबान के लिए तो हर कोई शिकायत करता है फिर कोई गोंगी लड़की से शादी करने के लिए तैयार क्यों नहीं होता है कोई जवाब उनके पास आज भी इतने लोग है जो 21 साल तक टीवी सोफा बैड फ्रिज वाशिंग मशीन नहीं खरीगते आपको पता है क्यों मैं बताती हूं क्योंकि वो अपन प्रतीशत दौलत दान कर दी और यहां बाप अपने दहेज का पैसा जोड़ने के लिए तो अपनी गंजी भी पहना छोड़ देता है अजीव रिवाज है हमारे मुल्क का नियां आदमियों की खराब होती है और गूंगत औरतों की निकलवाते हैं और हम कहते अपना देश बहुत आगे बढ़ गया अरे बेहन बेटी को तो छोड़िये लोग तो अपने स्वारत के लिए अपनी मा को भूल जाते हैं उनका बटवारा कर लेते हैं अगर मैं मा के बालीदानों पर बात करूं तो रात हो जाएगी लेकिन दोशब जरूर कहूंगी उन बेटों के मा तो वो भगवान है जिसे बुखार भी हो जाए और उसके बेटे को पता चले तो पता है क्या कहेगी कि बेटा खाना बना रही थी ना इसलिए गरम हूँ अब हमें पुराने रीती रिवास को तोड़ कर आगे बढ़ना होगा और ऐसा कर गुजरना होगा कि हर मा हर बाप यह कहे कि मुझे अपनी बेटी पर गर्व है और अगले जनम में मुझे बेटी ही चाहिए And I think women are foolish to think that they are equal to men because they are far superior than men and have always been. Thank you.